भेगु सरै पढ़ना मुख्या हत्या कांड का हुआ बड़ा खुला सा पूर मुख्या महभूज अंसारी नहीं करवा दी हत्या पंचाई चुनाव का ले लिया बदला दो साल से खून का पैसा महभूज अंसारी ने दो साल पहरे ही रच ली थी इस खून की साजिस मौके का तलास मिला तो चार अपरादियों के साथ मिलकर यहां ताबर तोर फाइरिंग कर विरेंदर सर्मा की करदी हत्या वैसे तो परना के मुखिया को अपनी मौत की साजिस पहले से ही पता थी क्यूंकि पंचैट चुनाव जीते ही पर्ना के मुखिया ने कह दिया था कि मेरी कभी भी कुछ भी घटना हो सकती है मेरे साथ क्यूंकि पूर्मुखिया ने इस दिसंटह से साजिस रचते आये हैं आज जो है वो साजिस जो है कही ना कही सही माइने में देखने को मिली जहां पर कुछ दिन पहले परना के मुख्या की हत्या भी हो गई और पूर मुख्या जो इस हत्या में सामिल था वो फिलहाल फरार है लेकिन सवाल ये उठता है कि पिछले दो साल से परना के मुख्या ने आम लाइसेंस के लिए अपलाई किया था लेकिन बुलिस ने उसको और परसासन ने उसको अब तक लाइसेंस नहीं दिया जिसके कारण ये हुआ कि मुखिया को अपना जान गवाना पर गया और पूर मुखिया का जो साजिस था वो कहीं ना कहीं सफल हो गया हाला कि मुख्या फडार है लेकिन बेगुसराय परसासन ने तीन लोगों को गिरफतार किया है तो चलिए सुनते हैं स्पी योगेंद्र कुमार जीक से कि क्या है पुरा मावला के साथ मैं कुमार सान हूँ आप सभी का फेस ओब भी हार यूज यानि आपका फॉर्ब निउज मैं आपका स्वागत ने दो दिन पहले परना पंचायत के मुख्या अत्या कांड में शामिल तीन अभी उपतों की पुलिस द्वारा गिरफतारी कर ली गई है एक का नाम अंजुम है यह मुख लाइनर का का काम कर रहा और तीसरे का नाम फरान है यह मुख्य अभ्यूक्त जो है महफूद उसका सगा बेटा है देखे गटना का मुख्य साजिस करता पंचायत परना पंचायत का हारा हुआ पूर मुख्या महफूद अंसारी है महफूद ने 2021 में चुनाव हारने के बाद इस पूरी गटना का शर इसी ने अरेंज करके अपराधियों को दिया था चुकि घटना होने के बाद किसी को सपर शक ना जाए इसलिए घटना से ठीक पहले सारा इंतेजाम करके शारय बाग दिया था ज़िए इस सने और अन्यूम और इस्थियाक शुम्रत on के काम कर रहे थे कि अर जय bow जैसने के country रची महफूज अंसारी नहीं यह उसके भी करीबी थे इसलिए इन दोनों का प्रियोग अभ्यक्तों ने जो मुक्त साजिस करता है उसने किया गटना के बाद हम लोग ने गटनाइस्टल को जब विजिट किया गटनाइस्टल के पास से करीब 20 CCTV पोटेस पुलिस ने चेक किये गटनाइस्टल के आसपास जो लोग थे उनसे बादचीत की तो इसमें जो बाकी की लोग सामिल हैं सभी के बारे में बहुत important clue हम लोग को मिल गए है और एस्टी के नित्रित में एक टीम गठित की गई है यह टीम लगातार चापे मारी इसमें कर रही है तो कुल मिलाके मुक जो महफूज अंसारी है इसके गिरफतारी के लिए और इसके खिलाफ कोट से वारंट और की प्राप्त करने के आदेश दे दिये गए हैं मैं आप लोग को इसमें एक चीज़ बता दूं कि यह जितने भी तीन लोग अरे तीनों ने अपना अपरास विकार कर लिया है और इन तो तीन लोग थे इसमें दो लोग लाइनिंग का का म कर रहे थे मिर्तक के पीछे ही थे मोटरसाइकल पे और इसमें कोई भी ऐसा नहीं है जिसके बारे मैं पुलिस जाज परताल बाकी वह सबके नाम पता हम लोग ने पता लगा लिया है तीन की गिरफतारी हो चुकी है दो वो जल्द कर लेगी